हाय दोस्तों, मैं फिर लौटा हूं आपके लिए एक नई कहानी के साथ। कहानी पूरी देखें और कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए बढ़ते हैं कहानी की ओर। दोस्तों, आपने गरुड़ा के पहले पार्ट में देखा कि लोग किस तरह से अपना गांव छोड़कर जंगल में रहने लग गए थे, पर जंगलों में भी गांव के लोग जंगली जानवर का शिकार हो रहे थे और जो लोग बीच बीच में गांव का हाल देखने गए थे वे फिर कभी नहीं लौटे। मुखिया के मना करने पर भी रंगा और केदार गांव चले गए थे और उस भयानक शैतान ने केदार को मार दिया और रंगा भागता हुआ बच निकला। साधु महाराज भी तीर्थ यात्रा पूरी करके जंगल में अपने लोगों के बीच आ गए थे और साधु महाराज के साथ उनका एक नया शिष्य भी आया हुआ था। कहानी अब आगे। नहीं, हम नहीं मार सकते उस दानव को जब तक 5 वर्ष नहीं हो जाते।
साधु महाराज, आखिर क्या है यह रहस्य?
साधु महाराज अपने नए शिष्य को गांव के रहस्य के बारे में बताने लगे। काफ़ी सालों से मगधगढ़ के लोग अपने गांव में काफ़ी सुखी थे। फसलों की कोई कमी नहीं थी, हर जगह हरियाली। गांव के लोगों में भाईचारा रहता था, लोग आपस में एक दूसरे की मदद किया करते थे। पर एक बार ऐसा हुआ कि एक साल गांव में बारिश नहीं हुई, जिस वजह से किसान फसल भी उगा नहीं पाए, पर लोगों ने किसी तरह से अपना गुजारा कर लिया। दूसरे साल भी वर्षा नहीं हुई, लोगों का बुरा हाल हो गया था और तीसरे साल भी वर्षा नहीं होने की वजह से कई लोग मरने लगे। लोग पानी के लिए तड़पने लगे। लोग पानी भरने के लिए 10-10 किलोमीटर दूर पैदल चले जाते। वहाँ का तालाब भी सूख चुका था, पशु प्राणी भी मरने लगे, जमीन बंजर पड़ गई थी, लोग प्यास से तड़प तड़प कर मर रहे थे। गांव के लोगों ने गांव से थोड़े दूरी पर बने विष्णु भगवान के मूर्ति की प्रार्थना की, भजन कीर्तन करने लगे। लोगों की परेशानी देख मंदिर में आए नए साधु महाराज ने कहा, समस्या पानी की है जिसे हल किया जा सकता है। पर कैसे हल होगा महाराज, हमें क्या करना पड़ेगा? मुझे सिर्फ एक लकड़ी से बने गरुड़ की मूर्ति चाहिए। हाँ महाराज, मिल जाएगा। मैं उस गरुड़ की मूर्ति को महायज्ञ द्वारा संपन्न करूंगा और उसे आसमान में उड़ाऊंगा। पर मैं जो मंत्र बोलूंगा उस मंत्र को आप सभी लोग याद कर लें। जब मैं गरुड़ की मूर्ति उड़ाऊंगा, मेरे पीछे मंत्र आप सभी गांव वालों को बोलना पड़ेगा। मंत्र का उच्चारण जितना ज़्यादा होगा गरुड़ उतना ही ऊंचा उड़ेगा और आसमान में पहुंच जाएगा। फिर बारिश जरूर होगी। क्या यह संभव है महाराज? मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा। ठीक है, आप जैसा कहेंगे हम वैसा ही करेंगे।
पर एक बात याद रखना, मंत्र का उच्चारण गलत नहीं होना चाहिए। यदि एक भी व्यक्ति मंत्र का गलत उच्चारण करेगा तब गरुड़ की मूर्ति नहीं उड़ेगी। पर मंत्र क्या है महाराज, हमें बोलना क्या है? मंत्र है, उड़ जा गरुड़ा आसमान में, बरसात तुझे ही लाना है। गांव के लोगों को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। लोगों ने साधु महाराज की बात मान ली। लोगों ने गरुड़ की मूर्ति बनाई। साधु महाराज ने यज्ञ किया और यज्ञ और मंत्र जाप से साधु महाराज ने गरुड़ की मूर्ति को सिद्ध कर दिया। लगभग 2 दिन बाद गांव के लोग साधु महाराज के साथ एक जगह पर जमा हो गए। साधु महाराज ने कहा, मैं गरुड़ा को उड़ाने वाला हूँ, मंत्र का उच्चारण सही से करना, ध्यान रखना मंत्र गलत ना हो। साधु महाराज गरुड़ा को उड़ाने के साथ साथ मंत्र का जाप करने लगे और साधु महाराज के पीछे पीछे गांव के लोगों ने भी मंत्र जपना शुरू कर दिया। गरुड़ा उड़ने लगा। लकड़ी से बने गरुड़ा को उड़ते देख लोग हैरान हो गए। यह एक अद्भुत चमत्कार ही था। लोग मंत्र का जाप कर रहे थे कि एक मंत्र गलत तरीके से बोलने की आवाज रंगा ने सुना।
मत उड़ गरुड़ा आसमान में, बरसात हमें नहीं चाहिए। मत उड़ गरुड़ा आसमान में, बरसात हमें नहीं चाहिए।
और फिर कुछ लोगों ने भी गलत मंत्र को सुना।
मत उड़ गरुड़ा आसमान में, बरसात हमें नहीं चाहिए।
गरुड़ा ऊपर काफी दूर तक पहुंच चुका था कि कुछ ही देर में जमीन पर आ गिरा। यह देखकर लोगों के चेहरे पर मायूसी आ गई। रंगा ने कहा,
अरे ये सब रमेश की गलती है। उसने कहा मत उड़ गरुड़ा आसमान में, बरसात हमें नहीं चाहिए।
गांव के 2-3 लोगों ने भी कहा कि उन्होंने रमेश को गलत मंत्र बोलते सुना है। बस होना क्या था, लोगों ने मार मार कर रमेश को वहीं जमीन में गाड़ दिया। थोड़ी देर बाद रंगा ने साधु महाराज से कहा,
साधु महाराज, चलो एक बार फिर गरुड़ा को उड़ाया जाए।
अब यह संभव नहीं, 5 साल तक इस गांव में बारिश नहीं होगी। यह गरुड़ा का एक तरह से अपमान है। जितनी जल्दी हो सके 5 वर्षों के लिए गांव छोड़कर चले जाओ, नहीं तो बिना पानी के वजह से हम में से कोई नहीं बचेगा। इस वजह से गांव के सारे लोगों ने गांव खाली कर दिया और 5 वर्षों के लिए जंगलों में अपना जीवन जीने लगे। यह सारी गांव की कहानी सुनने के बाद साधु महाराज के शिष्य ने पूछा,
पर महाराज जी, वह दानव का क्या होगा? अभी 2 वर्षों बाद लोग गांव जाएंगे ही ना, तो वह दानव तो लोगों को मार ही देगा।
2 वर्षों बाद उस शैतान का अंत गरुड़ा ही करेगा। मुझे उसी तरह का एक नए गरुड़ की मूर्ति बनाकर दो। उसे इन 2 वर्षों में मैं इतना सिद्ध करूंगा कि वह दानव फिर कभी नहीं भटकेगा।
लोगों ने फिर से साधु महाराज को उसी तरह की गरुड़ की मूर्ति बनाकर दे दी और साधु महाराज उस मूर्ति को सिद्ध करने लगे। दिन बीतता गया। लोगों ने किसी तरह से अपनी जिंदगी जंगल में बिताने लगे। एक दिन की नई सुबह के साथ आखिर वो दिन आ ही गया जिसका लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। 5 साल पूरे हो चुके थे। साधु महाराज ने गांव के लोगों से कहा,
चलने की तैयारी करो, दोपहर के 2 बजे हम लोग निकलेंगे, यही सही समय है।
साधु महाराज की बातें सुनकर लोग अपने अपने सामान समेटने लगे। लगभग दोपहर के 2 बजे गांव के लोग जंगल छोड़कर अपने गांव मगधगढ़ के लिए निकल पड़े। लगभग रात के 10 बजे लोग अपने गांव में पहुंच चुके थे, पर लोगों में एक डर जरूर था, वह डर था उस शैतान का। साधु महाराज आगे बढ़े। उन्होंने कहा,
शैतान, अरे ओ दानव, कहाँ छिपा बैठा है? निकल बाहर। आता क्यों नहीं? डर गया है क्या?
एक डरावनी आवाज लोगों को सुनाई दे रही थी। लोग घबरा रहे थे कि अचानक सामने वह डरावना शैतान आकर खड़ा हो गया और जोर जोर से हंसने लगा। हा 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 हा, आखिर आ ही गए। मरने के लिए तैयार हो जाओ, कोई नहीं आएगा बचाने तुम्हें। पहले तो साधु तुझे मारूंगा। हा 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 हा।
मार लेना, पहले बता कौन है तू और कहां से आया है?
हा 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 हा, अभी तक नहीं पहचाना? मुझे तुम सभी ने मिलकर मार दिया और जमीन में गाड़ दिया था, याद आया?
क्या रमेश हो तुम?
हा हा हा, इंतजार खत्म हुआ साधु। शैतान जैसे ही आगे बढ़ा, साधु महाराज ने गरुड़ को आगे कर दिया। स्वयं भगवान विष्णु के मंत्रों से सिद्ध गरुड़ देव को देखकर शैतान घबरा गया। गरुड़ देव की मूर्ति शैतान के सामने खड़ी थी कि अचानक तेज रोशनी के साथ शैतान जलकर राख हो गया और तेजी से बारिश भी शुरू हो गई। लोग काफी खुश हो गए। मगधगढ़ में फिर एक बार खुशियां लौट आई। तो दोस्तों, यह कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और भी नए कहानी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर लौटूंगा आपके लिए नई कहानी लेकर। धन्यवाद।